वश्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब स्वागत है आपका एक बार फिल से हमारे यूटीव चैनल एजुकेशन स्टडी में तो फ्रेंस आज की इस वीडियो में हम डिसर्स करने वाले हैं फार्मासिस्ट एलोपैथी पोस्ट गॉर्ट नॉक्सो चौवन का फेपर जो की HPSSE दोरा कंड़क्ट करवाया गया था 14 माई 2022 को तो इसका हम GK वाला सेक्षन डिसर्स करेंगे फ्रेंस वीडियो के आन तक बने रहे हैं काफी important question GK के इस exam में पूछे गे थे और वीडियो अच्छी लगे तो प्रीज उसे like share और channel को साथ में जरूर subscribe कर दें कि इस तरह का contact आपको आगे भी लगतार मिलता रहे है तो चली फ्रेंस शुरू करते हैं आज की ब्यूडियो तो सबसे पहले देखिए HPGK से शुरू करते हैं question number 121 हिमाचल परदेश की कौन सी तहसिल शिवालिक पाडियों में नहीं आती है आप्शन देखिए नाहन, भोरंज, पाचड या अन्नी तो इसका right answer जो होगा option number D अन्नी इसका right answer होगा अन्नी तहसिल जो है शिवालिक पाडियों में नहीं आती है next question देखिए हिमाचल परदेश का कौन सा जिला बिलासपूर के पश्ची में सीता है which district of HP is located to the west of बिलासपूर option देखिए मंडी, सोलन, कुलू या फिर उन्ना तो फ्रेंस इसमें से उन्ना डिस्टिक जो है बिलासपूर के पश्ची में सीता है best direction में सीता है option number D यहां पर right answer हो next question next question सन 18045 में कांगडा रियासत पर आकरवन करने वाले गोर्खा सेना का सेना पती कौन था बहुत बार रिपीट होता है यह वाला question तो बोथा अमर सिंग थापा option number D देखी यहां पर right answer हो next question हिमाचल परदेश में भज्जी रियासत की स्थापना किस ने की थी तो बज्जी रियासत की स्थापना की थी चारू ने option number D यहां पर right answer हो next question हिमाचल परदेश की कांगडा रियासत कब अंग्रेज्जों के अधिपत्ते में आई थी तो इसमें से D option हमारा right answer हो का none of these क्योंकि कांगडा रियासत अंग्रेज्जों के अधिपत्ते में आई थी 1846 में जो कि यहां option नहीं दिया गया next question who was known as पहाडी गांदी किसे पहाडी गांदी के रूम में जाना जाता है तो बाबा कांसिराम जी को पहाडी गांदी के रूम में जाना जाता था D option यहां पर right answer है और इन्हें पहाडी गांदी कहकर पुकारा था जोहरलाद नहरूजी ने और स्रोजिनी नाइडू नहीं इन्हें बाबा कांसिराम को पहाड़ांदा बूलबल कहा था next question who conceived the idea of नलवाडी फेर औफ बिलासपूर in 1889 AD सन 1899 में बिलासपूर के नलवाडी मेले का बिचार किसने प्रसुद किया था तो नलवाडी मेले का बिचार प्रसुद किया था डवली गोल्डस्टीन ने option number B यहां पर right answer को डवली गोल्डस्टीन next question the local deity of मलाना बिलेज औफ कुलू जामलू देपता is personified as कुलू के मलाना गाम के लोक देपता जामलू देपता किसके रूम में साकार है तो यह हैं रिशी जमदागनी के रूम में option number A यहां पर right answer को रिशी जमदागनी next question रुमाल औविच डिस्टिक ऑफ हैच पी are very famous हिमाचल परदेश के किस जिले के रूम माल परसीद है यह भी आसान question है तो चमबा जिले के रूम माल काफी परसीद है यह option यहां पर right answer होगा next question in which year कुट कल्टिवेशन वास introduced in लाहौल स्पिती डिस्टिक ऑफ हैच पी हिमाचल परदेश के लाहौल स्पिती जिले में कुट कुट जो है फसल किस वरस में परारंब हुई थी तो यह उती 1925 में option number A यहां पर देखिए right answer होगा next question the government ayurvedi college in HP is located at beach place हिमाचल परदेश में सरकारी ayurvedi college किस स्थान पर सिथ है तो सरकारी ayurvedi college यह स्थान परोला में option number D right answer होगा और उसका नाम है राजीव गांदी गुवर्नेंट पॉस्ट ग्रेजुएट ayurvedi college परोला और यह स्थापित हुआ था 1972 में next question mangal Singh Patayal एक INA सैनिक हिमाचल परदेश के किस जिले से थे mangal Singh Patayal जो थे तो यह स्थी थे बिलासपुर district से option number A यहां पर a right answer होगा next question the satloos does not flow through which district of HP satloos हिमाचल परदेश के किस जिले में नहीं बहती है तो यह सिरमौर जिले में नहीं बहती है satloos नदी जो है a option यहां पर a right answer होगा next question in which year किस वर्ष शिमला काल का रेलवे को heritage गोशित किया गया था 2008 में 2008 में option number D right answer होगा next question देखिए history का the salient feature of rig Vedic religion was the worship of rig Vedic dharam की मुखे विशेस्ता dash की पूजा थी तो rig Vedic dharam की मुखे विशेस्ता थी प्रकृति की पूजा option number A right answer होगा next question किस नदी के तड़ पर pull question दीती ने हर्स वर्दन को हराया था pull question duty defeated हर्स वर्दन on the wank of each river तो pull question दीती ने हर्स वर्दन को हराया था नर्मदा नदी के तड़ पर option number B right answer होगा next question which Delhi सुल्तान issued copper coin instead of silver ones किस दिल्ली सुल्तान ने चांदी की जगह तांबर सिक्के जारी किये तो वो वला दिल्ली का सुल्तान था मुहम्मद बिन तुबलग जिसने चांदी की जगह पर तांबर के सिक्के जारी किये थे option number A right answer होगा next question in 1809 महराजा रंजीत सिंग signed a treaty with 1809 में महराजा रंजीत सिंग ने किस के साथ संदी पर हस्ताक्षर किये तो 1809 में महराजा रंजीत सिंग ने इस चिनिये कंपनी के साथ संदी पर हस्ताक्षर किये थे option number A right answer होगा और जिसे अमरित सर की संदी के नाम से जाना जाता है next question who built the stupa at Sanchi Sanchi के stupa का निर्मान किस ने करवाया था Sanchi के stupa का निर्मान करवाया था समराट अशोक ने option number A right answer होगा next question the split between the extremist and moderates took place in which session of India national congress बारती राष्टी कॉंग्रेस के किस अधिवेशन में नरम पंतियों और गरम पंतियों में बिवाजन हुआ था कौन सा वो अधिवेशन था तो फ्रेंस बो वाला अधिवेशन था सूरत अधिवेशन D option यहां पर right answer होगा next question the distribution of seats of the parliament are based on which census संसद की seatओं का बंतवारा किस जनगर्ना पर अधारित है संसद की seatओं का बंतवारा यह धारित है 1971 की जनगर्ना का 1971 यहां पर right answer होगा option number C next question the journal council discuss matter relating to क्षेतरी परिशद किसे संबंदित मामलों पर चर्चा करती है क्षेतरी परिशद देखिए option दिए गये है तो इसमें से D हमारा right answer होगा all of these क्षेतरी परिशद जो है यह इन सबी मामलों पर चर्चा करती है अंतराजे परिवहन, सीमा विवाद आर्थी के बन समाजिक योजना तो इसमें D वाला देखिए right answer होगा next question democracy in India rest on the fact that भारत में लोगतंतर इस तत्थे पर अधारित है कि तो जो option दिए गये है इसमें से right answer होगा option number A the constitution is written one सम्बीदान लिखित है option number A right answer है भारत में लोगतंतर इस तत्थे पर अधारित है कि यह सम्बीदान जो है लिखित है next question किस पंचवरसी योजना में आतम निरवरता और शून्य बिदेशी साहिता का उदेश से गोशित किया गया था आतम निरवरता और शून्य बिदेशी साहिता का उदेश से ये कौन सी पंचवरसी योजना में गोशित किया गया था तो ये गोशित किया गया था चौत्थी पंचवरसी योजना में fourth option number C देखिए यहां पर a right answer होगा next question next question the planet having the largest number of satellites in the solar system is सौर मंडल में उप ग्रहों की सरवादिक संख्या वाला ग्रह कौन सा है तो वो वाला ग्रह है सैचरौन शनी ग्रह इसके सबसे जाच अंदरमा है इसमें से हमारा C option जो है वो right answer होगा next question the place which has the longest day and the shortest night on 22nd December is 22 December को सबसे लंबे दिन और तो वो वाला स्थान है male warn option number C देखिए यहां पर right answer होगा next question समुद्री भूमदे क्षेत्रों में निमंद दाव और परकास सथा परिवर्ती पबनों वाले क्षेत्र के लिए प्रिक्त पद तो देखिए इसमें से डोल ड्रम जो हो right answer होगा इसके लिए बिशू परशांत मंडल B option देखिए right answer है door drums next question which is not a fresh water lake कौन सी मीठे पानी की जील नहीं है friends इस question में थोड़ा doubt है side TT का का यहां पर right answer होगा अगर आपको इस question का सही answer पता हो तो प्रिस comment section में जिरूर शेर करें but side TT का का right answer होगा next question which state does not lie along the water of Pakistan कौन सा राजे पाकिस्तान की सीमा के साथ स्थीत नहीं है तो उसमें देखिए पंजाब, राजेसान और गुजराद यह तो तीनों ही पाकिसान की सीमा के साथ सीत है तो उसमें ही माचल हमारा right answer होगा HB option number D देखिए यह right answer है next question in which state wet agriculture is practiced किस राजे में आरदर क्रिशी पर चली था है यह पर चली था है केरल में option number D देखिए यहाँ पर right answer होगा केरल next question diamond is an allotropic form of diamond किसका अपर रूपी है तो diamond जो है यह अपर रूपी है carbon का option number B यहाँ पर right answer होगा carbon next question heavy water is भारी जल है तो बारी जल जो होता है उसे deuterium oxide भी कहते है option number B यहाँ पर right answer होगा deuterium oxide question laparoscopy is connected with laparoscopy किसे संबंदी था है तो फ्रें लेपरोस्कोपी यह संबंदी था है gynecologist operation से option number D right answer होगा gynecological operation next question existence on moon is not possible because of किस कारण चंद्रमा पर जीवन संबंब नहीं है तो चार option जो दिए गए है हमारा D right answer होगा its weak gravitational power इसकी कमजोर गुरतवा करशन शक्ती के कारण D वाला right answer होगा next question which Indian bank recently launched the first video life certificate service for pensioners किस वारती bank ने हाल ही में pension धारियों के लिए पहली बीडियो जीवन परमान पत्र शेवा प्रारंब की तो यह प्रारंब की है State Bank of India SYSBI ने option number B यहां पर right answer होगा next question which country has recently passed the historic 1 trillion dollar infrastructure will किस देश ने हाल ही में एतिहासिक 1 trillion dollar infrastructure भी देख पारित किया तो यह भी देख पारित किया है यूएसे ने option number B यहां पर right answer होगा next question Parker Solar Probe which was in the news recently was launched by which country Parker Solar Probe जो हाल ही में समचारों में था किस देश द्वारा प्रारंब किया गया था यह प्रारंब किया गया था USA के द्वारा option number C यहां पर देखे right answer होगा next thank you friends English section one word substitution for one who takes delight in excessive cruelty तो इसके लिए one word जो होगा sadist option number C right answer होगा next thank you antonym of blisses तो bliss का antonymus होगा misery option number C right answer होगा he grew tired of hard work and began to despair dash success तो इसमें of बरा जाएगा preposition of यहां पर A right answer होगा next question meaning of the idiom agondist I is agondist I इस idiom का मतलब क्या होगा इसका होगा prejudice option number D यहां पर right answer होगा next देखिए हिंदी section है हाथ डालना मुहावरे का आर्थ तो हाथ डालना मुहावरे का आर्थ होता है और रंब करना option number A right answer होगा आगे देखिए बासकर का प्रयाव अच्छी है तो इनमें से बासकर का प्रयाव अच्छी है martand option number A यहां पर right answer होगा next question देखिए बुराई में प्रत्य है तो बुराई में कौन सा प्रत्य है बुराई में आई प्रत्य होता है option number D यहां पर right answer होगा थोड़ा सा यहां पर blur है देखने के के लिए थोड़ी मुश्किल हो रही होगी तो next देखिए गंश्याम में समास है तो फरें गंश्याम में देखिए करमदारे समास होता है जो कि यहां option में नहीं दिया है तो इसका भी देखते है final answer की में क्या answer निकलता है वैसे तो गंश्याम में जो होगा वो होगा करमदारे next देखिए bitch of the following famous ruler is called as father of inscription next question the second battle of panipat took place panipat की दूसरी लड़ाई कब हुई तो panipat की दूसरी लड़ाई हुई थी 1556 में option number B right answer होगा यह हुई थी अकवर और हेमू के बीच में और पहली लड़ाई हुई थी 1526 में और तीसरी लड़ाई हुई थी 1761 में और 1576 में हुआ था हल्दी गाटी का युद्ध next question which became the first capital of a kingdom under the तोमर राजबूत तोमर राजबूतों के अधिन सामराज की राज़ानी सबसे पहले कौन बनी थी तो गो बनी थी देली option number A यहां पर right answer होगा next question who was appointed by अकवर as his court musician अकवर दोरा किसे अपने दरवारी संगीत अग्या के रूम में निक्त किया गया था तो यह किया गया था मिया तान सेन को मिया तान सेन option B हमारा यहां पर right answer हो next question which is in the world heritage list निमन में से कौन सा बिशब दरोहर सूची में है तो इन में देखी खजुराहू, ताजमेल और हमपी यह तीनों जो हैं बिशब दरोहर सूची में हैं तो option number D right answer होगा all of these next question which year did बंकिम चंदर चटोपाद्याई रोट अनंदमत बंकिम चंदर चटोपाद्याई ने किस वर्स अनंदमत लिखा था तो अनंदमतिनों ने लिखा था 1882 1882 में option number C यहां पर देखे right answer होगा है next question बेर वाज़ दा first session of the Indian National Congress held बारती राष्टी Congress का प्रथम अधिवेशन कहां संपन हुआ था बारती राष्टी Congress का प्रथम अधिवेशन संपन हुआ था बंबे में 1885 में next question देखे Constituent Assembly of India was formulated on the recommendation of बात की संबिधान सबा का निर्मान किस की अनुशनशा पर हुआ था बात की संबिधान सबा का निर्मान यह हुआ था cabinet mission की अनुशनशा पर option number D यहां पर right answer होगा cabinet mission next question where do we find the ideals of Indian democracy in the constitution संबिधान में भारती लोकतंतर का सवरूप कहां मिलता है तो संबिधान में भारती लोकतंतर का सवरूप मिलता है the preamble में परस्ताबना में option number A यहां पर right answer होगा next question seventh schedule of the constitution of India deals with भारती संबिधान की सातमी अनसूची संबंदित है तो देखी बारती संबिधान की सातमी अनसूची जो है यह संबंदित है संग सूची, राज्य सूची और संबर्ती सूची से जो कि यह option नहीं दिया गया तो इसमें D option right answer होगा इन मैं से कोई नहीं none of these next question if the prime minister of India submits his resignation to the president it will means the resignation of the यदि भारत का प्रदान मंत्री अपना त्याग पत्र राष्टपत्री को सौमता है तो इसका अर्थ त्याग पत्र होगा तो इसका अर्थ होगा कि त्याग पत्र होगा यह संपून मंत्री मंदल का entire council of minister का option number C यहां पर right answer होगा next question the function of pro term speaker is अलब कालीन अध्यक्ष का कारे है अलब कालीन अध्यक्ष का कारे है नियमत अध्यक्ष चुना जाता है तब तक सदस्यों को शबत दिलाना और पत्र ग्रैंड करना यानिकि अलब कालीन अध्यक्ष का कारे क्या होगा क्योंकि इसके गुर्णन और परी ब्रणम के काल समान है, its period of rotation and revolution are the same. Option number C, यहां पर right answer होगा. Next question, which river does not originate in Indian territory? निवन में से कौन सी नदी का उद्गम भातिक शेतर में नहीं होता है? तो वो बाली नदी है, ब्रह्म पुत्तर नदी. Option number B, यहां पर right answer होगा. Next question, which state are prone to cyclones during retreating मानसून सीजन? पस्च गामी मानसून रितु के दरौन, कौन से राजे चक्रवाद प्रवण है? तो वो बाली राजे हैं, आंद्र प्रदेश और ओडिसा. Option number D, देखिए, यहां पर right answer होगा. Next question, the most ideal reason for cultivation of cotton in India is, बारत में कपास की खेती के लिए सर्वादिक अदर्श क्षेतर कौन सा है? तो कपास की खेती के लिए सर्वादिक अदर्श क्षेतर है, देकन प्लैट्यू. Option number B, right answer होगा, दक्कन पठार. Next question, the silent valley is located in which Indian state? Silent ghaati किस बालती राजे में स्थीत है? Silent ghaati, ये स्थीत है friends, केरल में, option number A देखिए, right answer होगा. Next question, कलाकर मुडन थुराई Tiger Reserve किस राजे में स्थीत है? कलाकर मुडन थुराई Tiger Reserve, ये स्थीत है, तमिल नाडू में देखिए, option number A यहाँ पर right answer होगा इसका. Next question, तिहरी hydro power complex is constructed on beach river. तिहरी जल बिदुद complex किस नदी पर निर्मित है? तिहरी जल बिदुद complex, ये निर्मित है, भागी रती नदी पर, D option है यहाँ पर right answer होगा. Next question, इंडिया's population growth is characterized by, बारत की जनसंख्या बृद्धी किस से बिशेशित होती है? तो भारत की जनसंख्या बृद्धी, ये बिशेशित होती है, and increase in the worth rate and declining death rate, यानकि जनम दर में बृद्धी और गट्ती मृद्धी दर से. Option number C, यहाँ पर right answer होगा. तो इसी के साथ friends, अभी हमने pharmacist alopathy, postcode 954 का GK वाला section जो था, वो complete discuss कर लिया. I hope कि आपको वीडियो पसांद आई होगी. जल्दी ही मिलेंगे सी तरह की next वीडियो के साथ तब तक के लिए. जैहीन, thank you for watching patiently.